दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम aaj ki baat के साथ मैं urmilesh. कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi अक्सर कहा करते थे कि वो इस सरकार से नहीं डरते, वो प्रधानमंत्री जी से भी नहीं डरते, वो गृहमंत्री जी से भी नहीं डरते, वो सरकार की एजेंसियों से नहीं डरते। आमतौर पे जब वो ये बात कहते थे और अभी भी कहते हैं, तो उनका इशारा रहता था उन नेताओं, उन पार्टियों की तरफ बगैर नाम लिए, जो कभी न कभी सरकार में ऊंचे ओहदों पर रहे हैं और जिनकी फाइलें, जिनके बहुत सारे फैसलों को लेकर ED में, सीबीआई में या अलग-अलग तरह की एजेंसियों में मामले लंबित हैं, जिनका कि सरकार समय-समय पर इस्तेमाल करती रही है, कुछ को डराने के लिए, कुछ को धमकाने के लिए और कुछ को पटाने के लिए। लेकिन Rahul Gandhi खुलेआम कहा करते थे कि उन्होंने अपने पूरे राजनीतिक करियर में ऐसा कोई काम नहीं किया है, वैसे भी वो मंत्री कभी नहीं रहे, तो इसलिए उनको डराया नहीं जा सकता है, उनको किसी आर्थिक गड़बड़ी के कारण उनको दोषारोपित नहीं किया जा सकता है। लेकिन इस बार सरकार ने उनको ED का नोटिस भिजवा दिया है और ED, ED का जो नोटिस गया है वो दो तारीख यानी दो जून को उनको ED के समक्ष अपीयर होना है। वो बाहर हैं, संभवतः देश से बाहर हैं, तो उन्होंने पाँच जून के बाद ED के समक्ष पेश होने का प्रस्ताव दिया है। उनकी माताश्री यानी कांग्रेस अध्यक्ष Sonia Gandhi को भी ED ने नोटिस जारी किया है उसी केस में, और उनको आठ तारीख यानी आठ जून को अब बुलाया है। ये दोनों नेताओं को जो ED की नोटिस गई है, वह जो नोटिस है वो नेशनल हेराल्ड अखबार समूह जो है उस केस में गई है। नेशनल हेराल्ड का केस क्या है? ये 1938 में जवाहरलाल नेहरू भारत के पहले प्रधानमंत्री और बड़े स्वाधीनता सेनानी, जब आज़ादी की लड़ाई लड़ी जा रही थी तो 1938 में यह अखबार निकाला गया था जवाहरलाल नेहरू की तरफ से। और इस अखबार के बारे में कहा यह जा रहा है, जो ED का जो, जो पूरा का पूरा मामला है, कि इसमें कांग्रेस ने नब्बे करोड़ के की रकम को इन्वेस्ट किया और उसको उस तरीके पर सवाल उठाया गया है और माना गया है कि अखबार को पार्टी ने कब्जा जमा लिया या नेहरू गांधी परिवार का उस पर कब्जा हो गया। तो ये पूरा का पूरा मामला है। इसके बारे में बहुत सारे इसके आर्थिक परतें हैं। इन इस पर सुब्रमण्यम स्वामी जो बहुत ही विवादास्पद सांसद हैं पार्टी के, भारतीय जनता पार्टी के, उन्होंने सबसे पहले इस केस को उठाया था। उन्होंने न्यायालय का दरवाज़ा खटखटाया था। इस बीच में पता चला था कि 2015-16 के बीच में ये केस स्थगित हो गया था, लेकिन अभी फिर इसको ED के समक्ष अब ये मसला आया है, तो बड़ा दिलचस्प है। ये मौका भी बहुत दिलचस्प है और नेशनल हेराल्ड का जो केस है वह तो दिलचस्प ही है। मौका मैं इसलिए कह रहा हूँ दिलचस्प क्योंकि इस वक्त कांग्रेस जो है अंडर अटैक थी मीडिया में। बहुत सारे राजनीतिक टिप्पणीकार और राजनीतिक लोग भी, यहाँ तक कि कांग्रेस पार्टी के अंदर के लोग बेहद नाराज थे, जम के आलोचना कर रहे थे। जिस तरह कांग्रेस के नेतृत्व ने राज्यसभा की जो आ, सीटें हैं, राज्यसभा के elections जो द्विवार्षिक चुनाव होते हैं उनमें 10 10 जून को चुनाव होने वाले हैं। उस चुनाव के लिए जिस तरह सीटों के का फैसला किया था, जिस तरह से उम्मीदवारी अपनी तय की थी, उसको लेकर कांग्रेस पार्टी पर जमकर प्रहार हो रहे थे। और दोस्तों, सच तो बात यह है कि आज का प्रोग्राम मैं भी राज्यसभा में कांग्रेस पार्टी की पॉलिटिकल बैंक्रप्सी क्या है, किस तरह की है, कितने खराब उम्मीदवार उतारे गए हैं, किस तरह राज्यों की आवाम को एक तरह से छाला गया है, खासकर राजस्थान और छत्तीसगढ़ जैसे दो प्रदेश जहां पर कांग्रेस शासन में है, वहां के लोगों को कैसे दरकिनार कर बाहरी लोगों को टिकट दिया गया। बाहरी लोगों को भी टिकट दिया जाता तो चलो एक को दिया जाता, बात समझ में आती कि चलो किसी एक प्रमुख नेता को ले लाना था। किसी महाराष्ट्र के उम्मीदवार ने, आ, किसी नेता ने संभवतः सही सवाल उठाया है कि अगर पार्टी के किसी बड़े स्टॉलवर्ट्स को ला करके यहाँ चुनाव लड़ाया जाता तब बात समझ में आती है, लेकिन इमरान प्रतापगढ़ी को चुनाव महाराष्ट्र से लड़ाने का क्या औचित्य है, जब महाराष्ट्र में एक से एक अच्छे कलाकार, अभिनेता, अभिनेत्रियां और यहाँ तक कि गायक भी पार्टी के साथ अटैच्ड हैं, पार्टी के बड़े-बड़े नेता हैं, एक्टिविस्ट हैं, उन सबको दरकिनार कर इमरान प्रतापगढ़ी को लाने का क्या औचित्य है। ठीक उसी तरह से छत्तीसगढ़ के बारे में कि छत्तीसगढ़ में राजीव शुक्ला को, राजीव शुक्ला को जो क्रिकेट और कारपोरेट के लिए काफ़ी जिनकी इमेज जुड़ी हुई है कारपोरेट और क्रिकेट से, उनको छत्तीसगढ़ में उतारा गया है। रंजिता रंजन जो बिहार की हैं, पप्पू यादव की धर्मपत्नी हैं, कांग्रेस की सांसद रह चुकी हैं, उनको वहां उतार दिया गया है राज्यसभा के लिए। राजस्थान में तो कमाल हो गया, राजस्थान में एक भी राजस्थानी नहीं मिला। रणदीप सिंह सुरजेवाला, प्रमोद तिवारी और मुकुल वासनिक, ये तीन लोगों को वहां उतारा गया है। अब बताइए, दोनों राज्यों में, छत्तीसगढ़ राजस्थान में 2023 में चुनाव है, लेकिन इसकी फिक्र किए बगैर कांग्रेस आलाकमान ने इन महाशयों को वहां पर टिकट दिया है। हरियाणा में भी अजय माकन को टिकट दिया है। तो आज मैं भी इसी विषय पर अपना प्रोग्राम केंद्रित करना चाहता था, लेकिन सरकार ने ऐसा मौका क्यों रिप्लेस किया एक तरह से कि इस मुद्दे पर जो कांग्रेस की धुनाई हो रही थी पूरे देश में, उसको एक तरह से थोड़ी देर के लिए स्थगित करते हुए और कांग्रेस पार्टी को एक तरह से अलग एक मुद्दे पर ला दिया गया। एक हद तक लोगों में कांग्रेस पार्टी के प्रति अब सहानुभूति भी अर्जित हो सकती है कि ED का इस्तेमाल जिस देश में, इस देश में जिस तरह से किया जा रहा है, सिर्फ और सिर्फ विपक्षी दल, जितने विपक्षी दल हैं उनमें से बहुत कम ऐसे दल हैं जिनके किसी बड़े नेता के विरुद्ध ED की, सीबीआई की या इसी तरह की किसी एजेंसी की कोई नोटिस नहीं है, कोई समन नहीं है, कोई मुकदमा नहीं है। सब के सब केवल विपक्ष के। क्या मजाल की सत्ताधारी दल का कोई भी नेता, चाहे वो कुछ भी गुनाह कर ले, कुछ भी उसके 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 दामन में चाहे जितने दाग हों, लेकिन किसी पर कोई ED, कोई सीबीआई कहीं नहीं जाती। लेकिन विपक्ष विपक्ष को चारों तरफ से ऐसा लगता है कि घेर लिया गया है। इतनी ताकतवर पार्टी जो अपने को विश्व की सबसे बड़ी पार्टी कहती है, जो आठ साल से केंद्र की सरकार चला रही है, आखिर क्या वजह है कि वो एक सहनशीलता उसमें तनिक भी नहीं है। डेमोक्रेटिक ढंग से अपने विरोधियों को जो बेहद कमजोर हैं उनको टॉलरेट करने के बजाय वह हर कीमत पर उनको नेस्तनाबूद करना चाहती है। कांग्रेस मुक्त शासन का उसका जो आह्वान है वो कांग्रेस वैसे ही उसको अमली जामा पहना रही है। जिस तरह से कांग्रेस फैसले करती है अपने, जिस तरह से वो नेताओं को उतारती है, जिस तरह वो चुनाव लड़ती है, जिस तरह अपने संगठन को बिल्कुल एक तरह से नेस्तनाबूद करने पर आमादा है, मुझे नहीं लगता कि उसके लिए कांग्रेस BJP को इतनी ज़्यादा फिक्रमंद होना चाहिए था कि वो तमाम तरह के इस तरह के जुगाड़ कर रही है कि कैसे कांग्रेस पार्टी के नेता और परेशान हों, लेकिन वो कर रही है।
दोस्तों, तो आखिर वजह क्या है कि राज्यसभा के चुनाव के ऐन पहले यह सब हुआ है? यह अनायास नहीं है, यह कांग्रेस को अतिरिक्त सिंपैथी दिलाने की कोशिश नहीं है। दोस्तों, मेरी जो जानकारी है, इसका भी कोण कहीं न कहीं राज्यसभा चुनाव से जुड़ा हुआ है। देश के कुछ ऐसे राज्य हैं जहां राज्यसभा का चुनाव हो रहा है, वहां के कुछ नेताओं पर भी नेशनल हेराल्ड मामले में केसेस पहले से, आरोप पहले से लंबित हैं और हो न हो उन नेताओं पर दबाव डालने के लिए बहुत संभव है, बहुत संभव है कि उन नेताओं को इनडायरेक्टली या डायरेक्टली धमकाने के लिए, दबाव डालने के लिए और कांग्रेस के ऑफिशियल उम्मीदवारों को किसी न किसी तरह गच्चा देने के लिए एक माहौल बनाने की शायद इस पूरी की पूरी ED की मुहिम में एक सरकारी कोशिश नजर आ सकती है। तो दोस्तों, ED का ये पूरा का पूरा जो मामला है वो राजनीति से परे हरगिज नहीं है, क्योंकि एक दफा ये मामला उठा फिर अचानक दब गया। इस पर जयराम रमेश जो कांग्रेस पार्टी के बड़े नेता हैं, मंत्री रह चुके हैं, राज्यसभा के उम्मीदवार भी हैं, और उन्होंने कहा, बहुत दिलचस्प, उन्होंने ट्वीट किया है कि ये विश्व गुरु ऑफ वेंडेटा है, विश्व गुरु ऑफ वेंडेटा। उनका यह भी कहना है कि जहां मनी इन्वॉल्व ही नहीं है वहां मनी लॉन्ड्रिंग का केस कैसा। अभिषेक मनु सिंघवी पार्टी के एक दूसरे प्रमुख नेता जो वकील हैं, जो इस पूरे केस को बहुत नज़दीक से जानते हैं, उनका भी यही कहना है कि ये पूरा का पूरा मामला द्वेषपूर्ण है, इसमें से कहीं भी मनी लॉन्ड्रिंग का मनी लॉन्ड्रिंग का कोई मामला बनता ही नहीं है। कांग्रेस पार्टी के अनेक नेताओं ने इस पर बयान दिए हैं। विपक्ष की दूसरी पार्टियों के नेताओं ने भी Sonia Gandhi और Rahul Gandhi के खिलाफ ED की इस मुहिम को राजनीतिक रूप से प्रतिशोध की भावना से प्रेरित बताया है। लेकिन अब देखना यह है कि राज्यसभा चुनाव के ऐन पहले की गई इस कार्रवाई पर होता क्या है, इसका रिएक्शन क्या होता है। हरियाणा जैसे राज्य में जहां पर कांग्रेस पार्टी के ऑफिशियल उम्मीदवार एक टेलीविज़न चैनल के ओनर स्वामी मालिकान, उनके अचानक उम्मीदवार बन जाने से ऑफिशियल उम्मीदवार की स्थिति कमज़ोर सी हो गई है। उनको लेकर तमाम तरह की आशंका पैदा हो गई है। ठीक उसी तरह से जी न्यूज़ के जो मालिकान हैं सुभाष चंद्रा साहब, उनके राजस्थान में BJP समर्थित उम्मीदवार बन जाने के कारण कांग्रेस के तीन जो उम्मीदवार हैं उनमें से एक उम्मीदवार की स्थिति वाकई चुनौतीपूर्ण हो गई है। आशंका के बादल मंडरा वहां भी रहे हैं। तो देखना यह है कि ये ED का पूरा का पूरा मामला सिर्फ sonia gandhi और rahul gandhi को परेशान करने के लिए है या राज्यसभा के चुनाव में अपनी गोटी सेट करने के लिए भी है। तो दोस्तों आज इतना ही। आप भी देखते रहिए, हम भी देखते हैं, लोगों को भी देखने दीजिए। अगले सप्ताह हम फिर बात करेंगे। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।